Hey guys, R S classes 90.5 में आप लोगों का स्वागत है। ये हम लोगों का बायोलॉजिकल लेक्चर सीरीज़ चल रहा है और आज हम लोग इसमें देख रहे हैं लूसेंट का एक और टॉपिक, वो है आपका सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। In human male sex chromosome is X Y, whereas in female sex chromosome is X X. मतलब कि जो आपके फीमेल होते हैं उसमें आपके एक्स एक्स होते हैं और आपका जो मेल होता है उसमें सेक्स क्रोमोसोम आपका एक्स वाई होता है। During gamete formation in male half of the sperm contain X chromosomes while other half contain Y chromosomes. मतलब कि जब आपका गैमेट फॉर्मेशन होता है तो आपके जो मेल होते हैं उनके अंदर जो होता है हाफ क्रोमोसोम्स एक्स होता है और बाकी का जो आधा क्रोमोसोम्स होता है आपका वाई होता है। In female gametes contain only one type of chromosomes that is X. मतलब कि फीमेल में आपका एक्स वाई नहीं होता है, सिर्फ एक्स एक्स ही होता है। Thus when a male gamete that is sperm carrying X chromosomes fertilize an ova, the zygote developed into female. मतलब कि जब आपके मेल से अगर एक्स क्रोमोसोम्स निकलता है तो आपका जो रिजल्टेंट क्या होता है, आपका फीमेल होता है, क्योंकि आपका जो फीमेल होता है उसमें ऑलरेडी आपका एक्स एक्स ही होता है और अगर मेल से अगर एक्स आ रहा है तो आपका एक्स एक्स ही बनेगा, एक्स वाई नहीं बनेगा, इसलिए आपका फीमेल डेवलप होगा। चलिए अब हम लोग समझते हैं एक फ्लो चार्ट के माध्यम से देखते हैं क्या है कि ये फीमेल दिखाया गया है जिसमें आपका एक्स एक्स आपको बताया गया है सेक्स क्रोमोसोम्स, और आपका मेल में क्या बताया गया है एक्स वाई क्रोमोसोम्स के बारे में। अब जानते हैं कि ये आपका एक्स फिफ्टी परसेंट हो गया, ये फिफ्टी परसेंट हो गया, इसमें भी आपका एक्स और वाई दोनों फिफ्टी परसेंट हो गया अलग अलग, इसमें एक्स एक्स ही है इसलिए दोनों साइड एक्स एक्स है। अगर ये एक्स आपके इस एक्स से अगर इंटरकोर्स करता है तो आपका एक्स एक्स बनता है, मतलब कि फीमेल बनेगा। उसके बाद अगर ये एक्स आपके इस एक्स के साथ इंटरकोर्स करता है तो भी आपका रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, फीमेल हो जाएगा। उसके बाद मान लीजिए ये वाला एक्स आपका इस वाई से अगर इंटरकोर्स करता है तो आपका मेल हो जाएगा। उसी तरह से ये वाला एक्स और ये वाला वाई अगर मिलता है तो आपका एक्स वाई मतलब कि मेल हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमन। ठीक है, पहला है आपका Barr body is found in female somatic cells, fertilization is done in a test tube. जो आपका फर्टिलाइजेशन होता है आपका एक टेस्ट ट्यूब में भी हो सकता है in laboratory. Further but further development takes place inside mother womb in the test tube baby. मतलब क्या होता है, जो आपका टेस्ट ट्यूब बेबी होता है वो तो आपका टेस्ट ट्यूब में फर्टिलाइजेशन हो जाता है, लेकिन उसका जो बाकी का जो डेवलपमेंट होता है वो आपके मदर के वूम में होता है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका sometimes sex determination is regulated by environmental factor. कुछ समय क्या होता है, कुछ कुछ में देखा गया है कि आपका जो सेक्स डिटर्मिनेशन होता है वो आपके पर्यावरण भी एक उसका फैक्टर माना जाता है। In some reptiles temperature determine the sex at which the fertilized egg is incubated. मतलब कि कुछ रेप्टाइल्स में आपका जो सेक्स होता है वो आपके टेम्परेचर पे भी डिपेंडेंट होता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं हम लोग आगे, जो आपके ह्यूमन होते हैं उसमें जो आपका, अ, सेल होता है, जो क्रोमोसोम्स होता है, उसमें आपका संख्या उसका होता है 46। एनी एडिशन, अगर उसमें कुछ आपका जोड़ा जाता है या उसमें कुछ हटाया जाता है तो क्या होता है, आपका एक जेनेटिक डिसऑर्डर पैदा होता है। तो चलिए देखते हैं, पहला जो आपका डिसऑर्डर है वो आपका है क्लिनफ्लिंटर, क्लिनफ्लिंटर सिंड्रोम। ये कब होता है? When a male have an extra X Y chromosomes in sex chromosomes then the condition will be X X Y और X Y Y instead of X Y. मतलब क्या हो रहा है कि अगर किसी मेल में एक आपका एक्स्ट्रा क्रोमोसोम्स मिल रहा है, जैसे मेल में क्या है आपका एक्स वाई होता है, तो अगर एक एक्स्ट्रा मिल रहा है तो क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा आपका एक्स वाई वाई, ठीक है। और अगर, अ, फीमेल में मिल रहा है तो आपका हो जाएगा एक्स एक्स वाई। मतलब कि ये आपका एक्स्ट्रा हो जा रहा है और ये आपका एक्स्ट्रा हो जा रहा है। आप देख रहे हैं इससे क्या हो रहा है, आपका एक बीमारी उत्पन्न हो रहा है जिसका नाम है क्लिनफ्लिंटर सिंड्रोम, ठीक है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या होता है, आपका जो मेल का जो कैरेक्टर होता है ना, मतलब मेल कैरेक्टर दिखता है, मस्कुलाइन डेवलपमेंट, मतलब कि जो मूछें वगैरह होती हैं उस तरह का डेवलपमेंट दिखाई पड़ता है। लेकिन जो आपका फीमेल कैरेक्टर भी होता है वो आपका फुल्ली सप्रेस्ड नहीं होता, मतलब कि उसमें फीमेल कैरेक्टर भी दिखता है अंदर से और आपका जो बॉडी का जो फिजिकल पोर्शन है उससे आपका मेल चीज़ दिखता है, ठीक है। आगे चलिए देखते हैं हम लोग। In female when X chromosome is present instead of X X, मतलब कि अब फीमेल में क्या हो रहा है, फीमेल का एक्स एक्स होता है, उसमें अगर एक एक्स्ट्रा एक्स क्रोमोसोम्स ऐड हो रहा है तो दे शो नॉर्मल डेवलपमेंट, मतलब डेवलपमेंट तो नॉर्मल है बट उसमें फर्टिलिटी जो है आपका वो आपका लिमिटेड हो जाता है, ठीक है। उसमें क्या है आपका मेंटल रिटार्डनेस, मतलब कि दिमागी थोड़ा सा संतुलन ठीक नहीं रहता है, is also seen in this type of syndrome. इस टाइप के सिंड्रोम में आपका मेंटल रिटार्डनेस मतलब कि दिमागी थकान जैसा जो होता है वो भी देखा जाता है। और इसमें आपके क्रोमोसोम्स की संख्या 47 होती है 46 के जगह पर।
अब नेक्स्ट जो आपका सिंड्रोम है वो आपका है टर्नर्स सिंड्रोम। इसमें क्या होता है, when female has a single sex chromosomes, देख रहे हैं फीमेल में आपका एक्स एक्स होता है लेकिन यहाँ पे एक्स जीरो है। देयर ओवरीज आर रूडिमेंट्री, मतलब कि आपका ओवरीज जो है आपका अच्छे तरीके से डेवलप नहीं किया गया है। और उसमें क्या होता है आपका जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर होता है, जैसे कि ब्रेस्ट होता है, लिप्स होता है, उसमें भी आपका सही से डेवलपमेंट नहीं देखा जाता है, कहीं कहीं पे मिसिंग भी होता है, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग, देखते हैं नेक्स्ट है आपका डाउन सिंड्रोम में क्या होता है। डाउन सिंड्रोम जो है आपका उसमें क्या होता है, एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम्स ऐड होता है आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑटोसोमल क्रोमोसोम्स में, मतलब कि ये आपका सेक्स रिलेटेड नहीं है, ठीक है। इसमें क्या प्रॉब्लम होता है, जो आपका पर्सन जो होता है वो आपका दिखता है मंगोलिज्म की तरह, मतलब कि चेहरा बहुत बड़ा होता है, ठीक है। उसके आईज जो हैं आपके बाहर की तरफ निकले हुए होते दिखते हैं और उसका जो स्ट्रक्चर जो है आपका फिजिकल स्ट्रक्चर जो होता है आपका इरेगुलर होता है, मतलब सही नहीं दिखता है। उसके बाद देखते हैं अगला हम लोग पटाउ सिंड्रोम्स क्या होता है। ये जो सिंड्रोम है आपका एक एक्स्ट्रा ऑटोसोमल क्रोमोसोम्स के एडिशन से होता है, किसमें, थर्टींथ नंबर में, ठीक है। और इसमें क्या होता है, आपके लिप पे एक कट मार्क हो जाता है, ठीक है। और आपका जो पर्सन है आपके मेंटली रिटार्डेड हो जाते हैं, मतलब थकान हो जाता है, दिमागी संतुलन उतना तंदुरुस्त नहीं होता है। उसके बाद है सिकल सेल एनीमिया। ये डिसऑर्डर जो होता है आपका, ये आपका होता है इन दिस डिसऑर्डर एरिथ्रोसाइट्स, ठीक है, डिस्ट्रॉयड मोर रैपिडली। जो आपका एरिथ्रोसाइट्स है वो आपका बहुत ही तेज़ी से डिस्ट्रॉय होने लगता है। Then normal leading to anaemia, मतलब कि आपका यही होता है, आपका इसमें बीमारी हो जाता है क्योंकि आपका एरिथ्रोसाइट्स जो है आपका बहुत ही तेज़ी तरह से ख़त्म होते जा रहा है। ये आपका कब होता है, जब आपका एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम्स आपके इलेवेंथ नंबर जो होता है ऑटोसोमल क्रोमोसोम्स में ऐड हो जाता है, इस कारण से आपका सिकल सेल एनीमिया होता है। नेक्स्ट है आपका फिनॉइल कीटोनिया। ये आपका बीमारी क्यों होता है, ये होता है आपके इनबॉर्न, मतलब कि बचपन से ही आपके, मतलब छोटे में ही आपका ये बीमारी हो जाता है। ये आपका कारण क्यों होता है, इसमें कारण यह होता है कि आपका ट्वेल्थ नंबर जो ऑटोसोमल क्रोमोसोम्स है उसमें आपका एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम्स ऐड हो जाता है, जिसके कारण ये बीमारी आपको देखा जाता है बच्चों में या शुरुआती स्टेज में, ठीक है। नेक्स्ट है आपका हेमोफीलिया। ये आपका क्या है, जीन रिलेटेड आपका बीमारी है। ये आपका सेक्स मतलब कि जीन रिलेटेड है, मतलब कि gene responsible for this disorder linked with the sex chromosomes. This disease lead to failure in blood clotting. अगर इस किसी को अगर ये हेमोफीलिया नामक बीमारी है तो उसमें ब्लड क्लॉटिंग, क्लॉटिंग का अभाव देखा जाता है।
नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कलर ब्लाइंडनेस, ठीक है। इसमें क्या होता है, this order, this disorder lead to failure in distinguished red and green colour. इसमें क्या हो रहा है, आपको लाल और हरा कलर को सही से पहचान नहीं कर पाता है जो बंदे को ये आपका कलर ब्लाइंडनेस होता है। The gene responsible for this disease is situated in sex chromosomes. ये भी आपका सेक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट है, देख लेते हैं कुछ संख्या बताया गया क्रोमोसोम्स का कि किस प्राणी में कितने क्रोमोसोम्स की संख्या होती है। ये आपका पेयर नहीं है, ये आपको पेयर में नहीं दिखाया गया, संख्या दिखाया गया, ठीक है। तो पहला है आपका पिजन, इसमें आपका 80 है, मतलब कि 40 पेयर हो गए। उसी तरह चिंपैंजी में 48, रैबिट में 44 मतलब कि 22 पेयर, फ्रॉग में 26 मतलब कि 13, हाउस फ्लाई में 12 मतलब कि 6 पेयर, डॉग में 78 मतलब कि उनचालीस पेयर, पोटैटो में 48 मतलब कि 24 पेयर, वीट में 42 मतलब कि 21 पेयर हो गया, टोमेटो में 24 मतलब कि 12 पेयर और मॉस्किटो में 6 मतलब कि 3 पेयर आपके, अ, क्रोमोसोम्स होते हैं। उसके बाद देखते हैं हम लोग हॉर्स में 64 मतलब कि 32 पेयर, ह्यूमन में 46 मतलब कि 23 पेयर, कैट में 38 मतलब कि 19 पेयर, पी में 14 मतलब कि 7 पेयर और आपके एस्करीज में 2 मतलब कि 1 पेयर। इस प्रकार ये लेक्चर एंड होता है। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दें। Thank you, thank you very much.